चुनाव प्रचार का आज अंतिम दिन है और लखीमपुर सदर से विधायक योगेश वर्मा हमारे साथ हैं। विधायक जी, बहुत बहुत स्वागत आपका ABP Ganga में।
धन्यवाद आपका, आप सुबह सुबह बाइट लेने के लिए आए।
प्रचार का आखिरी दिन है तो क्या तस्वीर लग रही है लखीमपुर में?
हंड्रेड परसेंट आटो की आटो सीटें जीतेंगी।
पिछली बार तो आठ जीती थी 2017 में,
इस बार भी आटो की आटो सीटें जीतेंगी। कोई किसी तरीके किसी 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 तरीके का कोई संशय नहीं है, किसी तरीके का कोई संशय नहीं है।
कई टिकट भी बदले गए हैं अगर आठों विधानसभा की बात करें तो।
एक ही टिकट बदला गया केवल।
हाँ, वो विधायक जी जो थे वो पहले
उसमें हमारे दद्दू हैं, हमारे चाचा हैं, मगर हम लोग दद्दू के नाम से उनसे कहते हैं, मगर अस्वस्थ होने के कारण उनका टिकट के
वो समाजवादी पार्टी में गए फिर।
अब समाजवादी पार्टी में गए नहीं, मगर क्या कह सकते हैं इस संबंध में, इस संबंध में कोई बात नहीं कर पाएंगे।
तो अब तस्वीर क्या लग रही है, मुद्दे क्या हैं स्थानीय?
स्थानीय मुद्दे हमारे पास में जो भी सरकार की जितनी भी योजनाएं हैं, उन योजनाओं का जनता के बीच में जो पात्र व्यक्ति थे उनके बीच में उनको लाभ मिला है, उसी के कारण ये माहौल बना है। सभी विधायकों ने पुरजोर कोशिश की है और एक एक संगठन के कार्यकर्ताओं ने जो कोशिश की है कि हर उस पात्र व्यक्ति को सरकार की योजनाओं का लाभ मिलना चाहिए। उन्हीं योजनाओं को लेकर पुनः फिर हम लोग जा रहे हैं कि जो भी व्यक्ति छूट गए हैं, क्योंकि पाँच साल में इतनी बड़ी व्यवस्था को सुधार पाना बड़ा मुश्किल काम था। जो रह गई कमियां, उन कमियों को दूर करते हुए अगले चुनाव में हम लोग फिर से।
तीन चुरा तीन चरण की वोटिंग हो चुकी है और पहले दूसरे चरण में तो किसान फैक्टर बताया जा रहा है, उससे थोड़ा BJP को नुकसान हो रहा है। तीसरा चरण जो समाजवादी पार्टी का गढ़ माना जाता है, वहां पर क्या स्थिति लग रही है आपको?
समाजवादी का गढ़ मध्य कभी गढ़ रहा ही नहीं, पहले कभी रहा होगा, मगर उनकी नीतियां, उनकी कुरीतियों के कारण आज भाजपा सबसे नंबर एक पर चल रही है।
अच्छा, ये लखीमपुर कांड जो हुआ था तिकुनिया वाला, क्या वो फैक्टर कहीं आ रहा है?
नहीं, उसका यहाँ पे कोई कोई असर नहीं है हमारे यहाँ पर, कोई किसी तरीके का कोई भी असर नहीं है। चंद लोग हैं जो उसको फिर से तुल देना चाहते हैं, बस यही है।
आ, किसान नाराजगी?
कोई किसान किसान यहाँ पे अस्सी परसेंट किसान छोटा किसान है, उन किसानों से मतलब ही क्या है? उन किसानों से कोई मतलब ही नहीं। अस्सी परसेंट किसान यहाँ पे छोटा मझोला किसान है, जिसके पास में छोटी ज़मीनें, छोटी काश्त है, उनको इस चीज़ से कोई मतलब नहीं है।
अच्छा, टेनी साहब आजकल नज़र नहीं आ रहे हैं,
नहीं क्यों, अभी कल ही चार बैठकें करके आए हैं, दो बैठकें हमारे यहाँ पे।
बड़े नेता आते हैं तो वो नहीं दिखते हैं।
नहीं, बड़े नेता नहीं, अब, अब उनके भी प्रोटोकॉल अलग अलग हैं। अभी अपने विभाग में ही ज़्यादातर उनको बैठने का निर्देश मिला है, जैसा गृह मंत्री जी का आदेश होगा उसी आधार पर उन्हें।
एक बात ये भी उठ रही है कि आशीष मिश्रा की जो रिहाई हुई है उससे भी स्थानीय लोग नाराज़ हैं, किसान नाराज़ हैं कि इस समय रिहाई हुई है चुनाव के समय, तो चुनाव पे असर डाल सकते हैं।
कौन किसान नाराज है? कौन सा किसान है?
टिकैत भी आंदोलन कर रहे हैं इसको लेकर, उन्होंने कहा कि धरना प्रदर्शन करेंगे।
टिकैत हमारे लखीमपुर के हैं, टिकट हमारे लखीमपुर के हैं, वो पश्चिम के थे, पश्चिम में जो उन्होंने करना चाहा वो कर लिया, मगर उसमें कोई भी फर्क पड़ने वाला नहीं हुआ अभी।
तो आपको लगता है कि इसका कोई असर नहीं पड़ेगा और चुनाव में
नहीं, हमारे मध्य में कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है और उनकी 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 रिहाई से हमारा वोट ऑफ परसेंटेज बढ़ा है जी, बढ़ेगा।
बढ़ेगा? तो क्या कहेंगे आखिरी में, विधानसभा किसको भेज रहे हैं?
विधानसभा किसको भेज रहे हैं? विधानसभा हमारे आठों के आठों विधायक जाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे विधायक सदर योगेश वर्मा जी। इनका कहना है कि पिछली बार 2017 की तरह 2022 में भी आठों विधानसभा भारतीय जनता पार्टी जीत रही है। कैमरा सहयोगी राजू के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखीमपुर।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।